हेलो गाइस मैं हूँ Arpit Kadyan और आप देख रहे हैं Artist नंबर 1, जो कि आर्ट की एक अनोखी दुनिया है। तो गाइस आज की इस video में हम बनाने वाले हैं एक अमेजिंग geometry box. जी हाँ गाइस, हम बनाने वाले हैं एक अमेजिंग geometry box. तो गाइस इस geometry box को बनाने से पहले मैं पहले आपको इसकी एक लुक दिखा देता हूँ कि ये कैसा लगने वाला और कैसा ये बनेगा। तो चलिए देखते हैं हमारे इस नए geometry box के फीचर्स। ये है हमारा geometry box और गाइस आप देख सकते हैं कि कितना अच्छा geometry box है। इसकी आप शेप देख सकते हैं, ये एक cylindrical geometry box है और एकदम यूनिक है। और साथ ही साथ गाइस आप इसका design भी देख सकते हैं, कितना अच्छा design है। और गाइस ये जो geometry box है ये एकदम dust proof है, इसके ऊपर कोई भी डस्ट नहीं जमने वाली है। और गाइस ये एकदम अच्छी शेप का भी और बहुत सुंदर भी लग रहा है क्योंकि इसका design ही ऐसा है। और गाइस साथ ही साथ आप जब इसे ओपन करके देखते हैं तो यहाँ पे आप देख सकते हैं दो पीसेस गाइस, इसके ऊपर भी एक रेनबो टाइप design बना हुआ है। और गाइस यहाँ पे लगी हैं दो मैग्नेट्स, और गाइस ये मैग्नेट्स इसलिए लगी हैं ताकि ये आपस में से बंद हो जाए। और गाइस साथ ही साथ इसके नीचे यहाँ पे safety lock भी लगा है ताकि जो आपका अंदर का मटेरियल हो वो गिरे ना आपके बैग के अंदर। चलिए अब इसके अंदर के पार्ट्स देखते हैं। तो गाइस यहाँ पे मैंने एक कट लगा रखा है ताकि हम इसे इजीली ओपन कर सकें। तो चलिए पहले इस पार्ट को ओपन करके देखते हैं। वाह गाइस ये कितना अच्छा है। यहाँ पे लिखा है आर्ट इज फन। आप जो चाहे वहाँ पे लिख सकते हैं। और गाइस यहाँ पे आप ब्रश की हेल्प से इन कलर्स को स्प्रिंकल कर सकते हैं। और गाइस साथ ही साथ आप इसका स्टोरेज भी देख सकते हैं, इसमें काफ़ी ज़्यादा स्टोरेज है। आप यहाँ पे ग्लू भी रख सकते हैं, पेन भी रख सकते हैं, पेंसिल, इरेजर, शार्पनर जो चाहे वो रख सकते हैं। और गाइस साथ ही साथ इसके टॉप पार्ट पे आप देख सकते हैं कि Mirror भी है। आप देख सकते हैं मेरे थंब के रिफ्लेक्शन यहाँ पे। अब गाइस देखते हैं इसके दूसरे हाफ पार्ट को। तो गाइस इसका दूसरा हाफ पार्ट तो और भी अमेजिंग है गाइस, आप इसके अंदर देख सकते हैं, इसकी स्टोरेज भी काफ़ी अच्छी है। और गाइस साथ ही साथ यहाँ पे जो ये है ये है Notepad. और गाइस इसके अंदर आप कुछ भी लिख सकते हैं जो आप चाहें। गाइस साथ ही साथ यहाँ पे एक और Notepad है, इसको आप Diary के रूप में भी यूज़ कर सकते हैं, इसमें आप अपना होमवर्क लिख सकते हैं। तो गाइस ये भी मुझे बहुत अच्छा लग रहा है। चलिए गाइस अब इसकी स्टोरेज के बारे में बात करते हैं। इसकी स्टोरेज काफ़ी अच्छी है। आप इसके अंदर एक मार्कर, काफ़ी पेंसिल्स और करेक्शन टेप, इरेजर जो चाहे वो रख सकते हैं। और गाइस साथ ही साथ आप यहाँ पे एक चीज़ देख सकते हैं। और गाइस ये एक यूनिक चीज़ है जिसका यूज़ इस ज्योमेट्री में ही है। और गाइस मैं बता दूं कि ये है एक डस्टर। जी हाँ गाइस ये एक डस्टर है और यहाँ पे मैंने एक मैग्नेट लगा रखी है और इस डस्टर में भी एक मैग्नेट है जिससे यहाँ पे अट्रैक्ट हो जाता है। गाइस आप देख सकते हैं बिल्कुल भी नहीं गिर रहा है। और गाइस अब मैं आपको दिखाता हूँ इसके Whiteboard को। तो गाइस वैसे नॉर्मली तो बोर्ड्स वाइट होते हैं, लेकिन जो मैंने geometry box के अंदर Whiteboard बनाया है वो ब्लू कलर का आप देख सकते हैं। ये जो दोनों पीसेस हैं इन पे आप जो चाहे वो लिख सकते हैं इस स्केच पेन की हेल्प से। लेकिन याद रहे कि ये जो आप मार्कर लिए Whiteboard मार्कर ही होना चाहिए, परमानेंट मार्कर इरेज नहीं होगा। तो चलिए इससे कुछ भी लिखते हैं।
मैं इसे यहाँ पे एक स्टार ड्रॉ करता हूँ। यहाँ पे हम लिखते हैं one two three four five six. आप जो चाहें यहाँ पे लिख सकते हैं। और गाइस ये जो डस्टर है ये फोम से बनाया गाइस, इससे आप ईज़िली इसे इरेज भी कर सकते हैं। जैसे आप देख रहे हैं मैं यहाँ पे इसे बहुत ही ईज़िली इरेज भी कर सकता हूँ। तो ये इरेज हो गया और इरेज हो जाने के बाद आप इसे वापस खोल के मैग्नेटिक साइड से इसे यहाँ पे चिपका सकते हैं और गाइस साथ ही साथ अपना मार्कर भी रख दीजिए। तो गाइस ये है एक बहुत ही यूनिक geometry box. अगर आपको भी चाहिए geometry box तो आप इसे घर पे बना सकते हैं बहुत ही आसानी से। तो चलिए देखें कि ये कैसे बनने वाला है। तो गाइस geometry box बनाने के लिए सबसे पहले हमें चाहिए इस टाइप का एक रोल, जो कि एक शटल का रोल है। और गाइस आप चाहें तो कोई भी रोल ले सकते हैं। हमें सिंपली क्या करना है, हमें इस रोल को एक हाफ में कट कर देना है। और गाइस जो इसके दोनों हाफ होंगे वो एकदम एग्जैक्ट होने चाहिए, उनका साइज़ और शेप एकदम सेम होनी चाहिए। तो चलिए इसे कट करें। गाइस हमने इस रोल को टू हाफ पीसेस में डिवाइड कर लिया है। तो गाइज़ यहाँ पे हमने क्या किया है, यहाँ पे दोस्तों हमने पीसेस कट किए कार्डबोर्ड के। दो हमने रेक्टेंगुलर पीसेस कट किए हैं जो कि हमने रोल को कार्डबोर्ड की शीट पे रख के एग्जैक्ट कट कर लिए हैं। और गाइज़ फोर हमने सेमी सर्कुलर पीसेस कट किए हैं जो हमारे कार्डबोर्ड रोल के एजेस पे लगेंगे। और अब हमें इन कार्डबोर्ड के पीसेस को कलरफुल बनाना है इनके ऊपर कलर्ड पेपर लगा के। तो गाइज़ यहाँ पे हमने हाफ कट रोल के पीसेस को और साथ ही साथ सेमी सर्कुलर पीसेस को रेड कलर से कवर कर दिया है। अब हमें क्या करना है गाइस, अब हमें इन सेमी सर्कुलर पीसेस को इन हाफ रोल्ड कट पीसेस के एजेस पे लगाना है गाइस, दोनों कॉर्नर पे लगाना है। और ऐसा ही हमें दोनों हाफ रोल्ड कट पीसेस के साथ करना है। तो गाइज़ यहाँ पे आप देख सकते हैं कि मैंने इन पीसेस को यहाँ पे पेस्ट कर दिया है। और गाइज़ अब हमें क्या करना है, जो हमने हमारे पास रेक्टेंगुलर पीसेस थे हमें उनके ऊपर येलो कलर का पेपर पेस्ट करना है। आप जो कलर का पेपर चाहिए वो कर सकते हैं। अंदर की तरफ मैं यहाँ पे येलो कलर चूज़ करूँगा और बाहर की तरफ मैं यहाँ पे ब्लू कलर चूज़ करूँगा। और साथ ही साथ हमें ब्लू कलर के पीस के ऊपर टेपिंग भी करनी है। तो गाइज़ यहाँ पे आप देख सकते हैं कि मैंने ब्लू कलर के पीसेस को यहाँ पे पेस्ट कर दिया है, मतलब ब्लू कलर की शीट लगा दी है। और गाइज़ साथ ही साथ मैंने इनके एजेस पे design भी किया है। और गाइज़ अंदर की तरफ ये येलो कलर का ही है। तो गाइज़ अब हमें क्या करना है, हम इन दोनों पीसेस को पेस्ट करेंगे। और गाइज़ कैसे करेंगे, पहले हम एक पीस को दूसरे पीस के ऊपर रखेंगे और एक साइड से उसे टेप से पेस्ट कर देंगे और फिर हम इसे ओपन करके देखेंगे। तो गाइज़ अब मैंने यहाँ पे टेप लगा लिया है, अब इसे हम खोल के देखते हैं।
ओके गाइस तो आप देख सकते हैं कि ये बहुत ज़्यादा सुंदर लग रहा है। तो गाइज़ अब हमें यहाँ पे होल्स करने हैं, हमें एक पार्ट का सेंटर लेके इसमें होल करना है। और गाइज़ होल क्यों करना है हमें इसमें होल इसलिए करना है क्योंकि गाइज़ यहाँ पे हम मैग्नेट्स पेस्ट करने वाले हैं। जैसा कि आप देख ही रहे थे कि जब हम इसे ओपन और क्लोज कर रहे हैं ये अपने आप ही खुले जा रहा है, इसलिए गाइज़ हम यहाँ पे मैग्नेट लगाने वाले हैं ताकि ये अपने आप ना खुले। तो चलिए मैं यहाँ पे होल कर देता हूँ, फिर हम यहाँ पे मैग्नेट लगाएंगे। तो गाइज़ जैसे कि आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पे एक होल कर लिया है। अब हम फटाफट से इसके अंदर मैग्नेट इंसर्ट करने वाले हैं। तो गाइज़ यहाँ पे मैंने एक मैग्नेट लगा दिया था और गाइज़ उसके ऊपर मैंने एक शीट लगा दिया। आप देख सकते हैं इसके ऊपर मैंने दूसरा मैग्नेट लगाया और गाइज़ ये दूसरा मैग्नेट इसलिए लगाया ताकि ये एग्जैक्ट अपोजिट पोजीशन पे पेस्ट हो। अब मैं यहाँ पे फेविक्विक लगाने वाला हूँ और फिर ये एग्जैक्ट अपोजिट पोजीशन पे पेस्ट हो जाएगा। तो चलिए इसे पेस्ट कर देते हैं। तो गाइज़ यहाँ पे हमने दोनों मैग्नेट्स पेस्ट कर दिए हैं। और गाइज़ अगर आप चाहते हैं कि आपकी geometry box अच्छे से बंद हो तो आपको यहाँ पे स्ट्रॉन्ग मैग्नेट्स लेने होंगे। तो गाइज़ मैग्नेट्स तो पूरे हो चुके हैं। अब हमें यहाँ पे एक डस्टर की ज़रूरत है क्योंकि गाइज़ हमारे पास White board है तो डस्टर भी होना ही चाहिए। तो गाइज़ यहाँ पे मैंने एक फॉर्म लिया है जो कि आप इजीली किसी भी शॉप से ले सकते हैं। और गाइज़ इस फॉर्म के अंदर मैंने मैग्नेट इंसर्ट कर दिया। और गाइज़ यहाँ पे मैं पेपर के अंदर भी मैग्नेट इंसर्ट करने वाला हूँ। गाइज़ यहाँ पे पेपर के अंदर भी मैग्नेट इंसर्ट होने के बाद हमारा जो डस्टर है वो बन जाएगा एक Magnetic duster. तो गाइज़ यहाँ पे मैं इसके अंदर होल कर रहा हूँ और गाइज़ उसके बाद हम इसके अंदर इंसर्ट कर देंगे मैग्नेट और हमारा जो डस्टर है वो है रेडी। तो गाइज़ यहाँ पे मैंने एक ए फोर साइज शीट के बाहर के कवर को यूज़ किया है और गाइज़ उसके ऊपर आप देख सकते हैं कि डिज़ाइंस होते ही हैं। तो मैंने उस design को यहाँ कट कर लिया और गाइज़ एक पार्ट को मैंने पेस्ट कर दिया और दूसरे पार्ट को पेस्ट करने के बाद ये अच्छा लगेगा। तो गाइज़ इसको और अच्छी लुक देने के लिए मैंने यहाँ पे एक Mirror लिया और गाइज़ इस Mirror को हम लगाने वाले हैं इस ज्योमेट्री के अंदर। तो गाइज़ उससे पहले हमें इस Mirror को करना होगा अपनी डिज़ायर्ड शेप में कट। दोस्तों यहाँ पे मैंने एक शार्पनर की ब्लेड से इस Mirror को कट कर लिया और इससे थोड़े से बड़े साइज़ का दो कार्डबोर्ड के पीस कट किए हैं और दूसरा कार्डबोर्ड का जो पीस है वो अंदर से है होलो। तो गाइज़ इसे पेस्ट कर देते हैं। कलरफुल बनाने के बाद मैं आपको इसे दिखाता हूँ। तो गाइज़ यहाँ पे हमारा Mirror रेडी है। अब हम फटाफट से इस Mirror को पेस्ट कर देते हैं हमारी geometry box के अंदर। तो गाइज़ यहाँ पे हमने geometry box के अंदर इसको पेस्ट कर दिया। गाइज़ ये बहुत ज़्यादा अच्छा लग रहा है। अब बारी है और भी एसेसरीज लगाने की। तो गाइज़ यहाँ पे और एसेसरीज तो लगानी ही थी, तो मैंने सोचा क्यों ना हम एक नोट्स का पैड लगाए। तो यहाँ पे मैंने एक Notepad ले लिया और गाइज़ इसके अंदर बहुत सारे पेजेस हैं, अंदर की तरफ वाइट पेजेस है। और गाइज़ साथ ही साथ आप देख सकते हैं कि मैंने इसके ऊपर नोट से इसे डेकोरेट भी कर दिया है। लेकिन गाइज़ क्योंकि ये ऐसे गिर रहे हैं इसके अंदर के पेजेस, तो इसलिए हम यहाँ पे एक वायर लगाने वाले हैं जो कि आप किसी भी नोटबुक से ले सकते हैं। तो गाइज़ यहाँ पे आप देख सकते हैं कि मैंने इसके ऊपर वाइट कलर की वायर से लगा दी हैं जो कि रोल आती हैं पहले से ही नोटबुक्स के अंदर। तो गाइज़ अब ये रियल Notepad लग रहा है। चलिए इसे इसके अंदर पेस्ट कर दें।
तो गाइस इसे और अट्रैक्टिव लगाने के लिए मैंने यहाँ पे कुछ wordings लिखी हैं। तो मैंने यहाँ पे लिखा है आर्ट इज़ फन और गाइस साथ में मैंने यहाँ पे साइड में डेकोरेशंस भी कर दी हैं ब्रश की हेल्प से। तो गाइस आप भी यहाँ पे कुछ भी लिख सकते हैं जो आप चाहें। तो गाइस यहाँ पे मैंने एक और Notepad ले लिया है गाइस इसके ऊपर मैंने बहुत सारी आर्ट की चीज़ें बनाई हैं। तो गाइस इसके अंदर मैंने डबल साइडेड टेप भी लगा दिया और इसके अंदर बहुत सारे पेजेस भी हैं। तो चलिए गाइज़ इसे यहाँ पे ग्लू से पेस्ट कर देते हैं। तो गाइज़ यहाँ पे मैं इस पे लगाने वाला हूँ ग्लू और गाइज़ उसके बाद हम इसे यहाँ पे पेस्ट कर देंगे। तो गाइज़ ये बहुत ही ज़्यादा अट्रैक्टिव लगने वाला है क्योंकि इसके ऊपर बहुत सारी आर्ट की चीज़ें बनी हैं। अगर आप कुछ कुछ और Drawing बनाना चाहते हैं तो आप कोई और Drawing भी बना सकते हैं। तो गाइज़ यहाँ पे ये हो चुका है पेस्ट और गाइज़ आप देख सकते हैं यहाँ पे कितनी सारी एसेसरीज हैं। तो गाइज़ इसी के साथ हमारा जो geometry box होता है वो होता है कंप्लीट। आज के लिए बस इतना ही।
इस कैसा लगा आपको ये geometry box और साथ ही साथ ये video कमेंट में ज़रूर बताइएगा। और गाइस इस चैनल को लाइक कर दीजिए और सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा अगर आपको ये video अच्छी लगी तो। तो गाइस आज की video के लिए बस इतना ही। चलिए मिलते हैं अगली video के लिए, जब तक के लिए thank you, bye bye.